नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। ऐसी महिलाओं को तुलसी की पूजा नहीं करनी चाहिए। का पौधा प्रत्येक हिंदू घर में होता है। प्राचीन ग्रंथों में तुलसी के पौधे का महत्व बताया गया है। पृथ्वी पर स्थित सभी वनस्पतियों में से एक है। तुलसी का पौधा कई प्रकार के रोगों का नाश करने वाला तथा सकारात्मक ऊर्जा का संचार करने वाला है। तुलसी का पौधा घर में होने समृद्धि, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। इससे रोग और बीमारियां दूर रहती है। कारण प्राचीन ऋषि मुनियों ने तुलसी की पूजा करने का विधान किया गया है। अगर कोई व्यक्ति तुलसी के पत्र खाता है तो वह कई प्रकार के रोगों से दूर रहता है। यह मनुष्य के स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी गुणकारी है। आज का विज्ञान भी इस बात को मानता है। जिन शास्त्रों में तुलसी के पौधे से जुड़ी कुछ ऐसी मान्यताएं जो तुलसी का पौधा लगाते समय ध्यान में रखनी चाहिए। तुलसी का पौधा किसी भी बृहस्पतिवार को लगा सकते। तुलसी का पौधा लगाने के लिए कार्तिक का महीना सबसे उत्तम माना जाता है। कार्तिक महीने में तुलसी के पौधे की पूजा से हर मनोकामना पूरी होती है। तुलसी का पौधा घर या आंगन के बीच में लगाना चाहिए। आपके सोने के कमरे की बालकनी में भी तुलसी का पौधा लगा सकते हैं। वह तुलसी के पौधे को जल चढ़ा उनकी परिक्रमा करनी चाहिए। उनको तुलसी के पौधे के नीचे का दीपक जलाना सर्वोत्तम होता है। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। तुलसी पूजा में भूलकर भी ना करें ये गलती। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार तुलसी को लेकर कुछ विशेष नियम बताए गए, जिनका ध्यान रखने से खराब से खराब किस्मत भी चमक जाती है। तुलसी के पत्ते हमेशा सुबह के समय तोड़ने चाहिए। रविवार के दिन तुलसी के पौधे के नीचे दीपक ना जलाएं। भगवान विष्णु और उनके अवतारों को तुलसी दल जरूर अर्पित करें। भगवान गणेश और माँ दुर्गा तुलसी कभी न चढ़ाएं। तुलसी के पत्ते कभी बासे नहीं होते। इसी कारण पूजा में तुलसी के पुराने पत्तों का भी प्रयोग किया जा सकता है। चंद्र ग्रहण के दौरान अन्न में तुलसी के पत्ते रखने पर ग्रहण का प्रभाव नहीं पड़ता है। आइए जानते हैं कि किन लोगों का तुलसी का पौधा नहीं लगाना चाहिए और इनकी पूजा कौन सी महिलाएं नहीं कर सकती। तुलसी का पौधा बुध का प्रतिनिधित्व करता है। भगवान कृष्ण का एक स्वरूप माना गया है। भगवान कृष्ण को तुलसी सर्वाधिक प्रिय है। भगवान कृष्ण को कोई भी भोग बिना तुलसी के नहीं लगाया जाता। जिस परिवार के लोग भगवान श्री कृष्ण को मानते उनके घर में तुलसी का पौधा जरूर होना चाहिए और उन्हें भगवान कृष्ण के साथ तुलसी की पूजा अवश्य करनी चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। तुलसी को परम विष्णु माना गया है, अर्थात ये भगवान विष्णु का प्रिय पौधा है। जिस प्रकार भगवान विष्णु की पूजा में तामसिक चीज़ों का इस्तेमाल नहीं किया जाता, उसी प्रकार तामसिक क्रिया करने वाले लोगों को अपने घर में तुलसी का पौधा नहीं लगाना चाहिए। ये अशुभ फल देता है, अर्थात जिस घर में मांस पकाया एवं खाया जाता है, ऐसे घर में तुलसी का पौधा नहीं लगाना चाहिए। भगवान विष्णु के भक्तों के लिए मद्यपान वर्जित माना गया है।
जिस घर के लोग शराब पीते हैं, अर्थात जिस घर में बैठकर लोग मदिरा का सेवन करते हैं, ऐसे घर में तुलसी का पौधा नहीं होना चाहिए। उस घर में तुलसी रखने से लाभ की बजाय हानि पहुंचती है। अगर आप इन कठोर नियमों का पालन नहीं कर सकते तो घर में तुलसी का पौधा भूल से भी ना लगाएं। कभी भी तुलसी के पौधे को दक्षिण दिशा में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इस दिशा में रखी गई तुलसी हमेशा अशुभ फल देती है। तुलसी को हमेशा उत्तर दिशा में लगाना चाहिए, जो बुध की दिशा मानी जाती। तुलसी को कभी भी जमीन में ना लगा, तुलसी को हमेशा गमले में लगाना चाहिए। जमीन में लगाने पर तुलसी अशुभ फल प्रदान करती है, इसका असर घर के सदस्यों की सेहत पर पड़ता है। यदि किसी स्त्री का मासिक धर्म चल रहा हो तो उसे भी तुलसी की पूजा नहीं करनी चाहिए। जब द्रौपदी वस्त्र हरण के लिए दुशासन उन्हें लेने के लिए गया तो ऐसा माना जाता उस समय द्रौपदी का मासिक धर्म चल रहा था और इसी वजह से वह अपने कक्ष में ना रहे, दूसरे कक्ष में एक वस्त्र में विराम कर रही थी और किसी भी पवित्र स्थान पर नहीं जाती थी। इसी कारण हम देख सकते हैं कि प्राचीन काल से ही ऐसी मान्यता है कि मासिक धर्म के दौरान किसी भी पवित्र स्थान पर स्त्रियों को जाने से रोका जाता है। इसी कारण तुलसी की पूजा भी मासिक धर्म के दौरान नहीं करनी चाहिए। दूसरी स्त्री है चरित्रहीन स्त्री। तुलसी एक पवित्र पौधा और इसकी पूजा केवल पतिव्रता स्त्री ही कर सकती। तो ये थे कुछ तुलसी के पौधे से जुड़े नियम। यदि आपको ये जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट में जय माँ तुलसी लिखकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।